Good morning students, SHAHI TUTORIAL में आपका स्वागत है। तो आज मैं फिजिक्स का बीसवां लेक्चर पढ़ाने जा रहा हूँ, heat and temperature. Heat and temperature का तीसरा क्लास है, इसे ध्यान से सुनें और फुल कंसेप्ट बनाएं, वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। तो देखिए, हमने जो है से पिछले वीडियो में बताया था कि ऐसे तो जनरल नियम यही है कि गर्म करने पर कोई पदार्थ फैलता है और ठंडा होने पर सिकुड़ता है, लेकिन उसमें एक बात मैंने बोला था कि पानी जो है से इसका अपवाद है। तो देखिए उसके बारे में जो है से यहाँ पर इस वीडियो में हम लाए हैं। ऊपर में हम लिख दिए हैं कि एनामलोअस एक्सपेंशन ऑफ वाटर, यानी पानी का असंगत प्रसार, यानी पानी का विचित्र प्रसार, यानी पानी का बेतरतीब प्रसार, माने दूसरे तरह से प्रसार करता है। तो देखिए इसका एक ग्राफ ड्रॉ किया है। तो ग्राफ ड्रॉ है तो देखिए इस ग्राफ को ध्यान से देखिए, यह टी जो है से ये Temperature को सूचित कर रहा है, ये एक्स एक्सिस है, आई वाई एक्सिस है जो भी यानी वॉल्यूम को सूचित कर रहा है। इसमें टी जो है से Temperature को सूचित कर रहा है इधर एक्स एक्सिस पर, और वाई एक्सिस जो है से डेंसिटी यानी घनत्व को सूचित कर रहा है। तो देखिए ग्राफ जो है से इस तरह का होता है कि चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का आयतन जो है से सबसे कम है, यानी चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का आयतन मिनिमम होता है। चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का आयतन जो है से मिनिमम होता है, जबकि घनत्व जो है से अधिकतम होता है। देखिए यहाँ तक है, आ यह यहाँ तक है। तो देखिए इसमें जो है से चार से अगर Temperature को पाँच डिग्री सेंटीग्रेड करेंगे तो देखिए यहाँ ऊंचाई बढ़ गया, ये इतना ऊंचा हो गया, पहले इतना ऊंचाई था। तो इसका मतलब है कि आयतन बढ़ गया, ये आयतन वाला है, ये Temperature है। तो चार से जब हमने पाँच Temperature को किया तो इसका वॉल्यूम बढ़ गया। अगर पाँच से मान लिया छः करेंगे तो फिर भी जो है सो वॉल्यूम बढ़ गया, ऊंचाई बढ़ते चला जा रहा है। तो ठीक है, यहाँ तो पालन हो रहा है कि गर्म करने पर कोई पदार्थ फैलता है। तो देखिए पानी भी जो है से चार डिग्री सेंटीग्रेड पर यहाँ आयतन था, और जब हमने पाँच किया यानी Temperature को बढ़ाया तो इसका वॉल्यूम इंक्रीज करने लगा। देखिए बढ़ने लगा, ये ऊंचाई बढ़ रहा है मीन्स वॉल्यूम बढ़ रहा है, क्योंकि वॉल्यूम को ही सूचित कर रहा है। लेकिन यहाँ पर जो है से आपको विचित्र लगता होगा कि चार डिग्री सेंटीग्रेड पर जब यहाँ वॉल्यूम था और चार डिग्री से हमने जो है से Temperature को जब तीन डिग्री सेंटीग्रेड किया तो फिर भी इसका आयतन जो है से बढ़ रहा है। तो Temperature जब हम घटा रहे हैं तो आयतन मेरा घटना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर आयतन जो है से बढ़ रहा है। देखिए इस ग्राफ में शो कर रहा है। मान लिया यहाँ पर दो डिग्री सेंटीग्रेड है, तो दो डिग्री अगर सेंटीग्रेड है तो दो डिग्री सेंटीग्रेड पर जो है सो देखिए इस यह ऊंचाई जो है सो बढ़ गया, यानी वॉल्यूम बढ़ गया।
तो Temperature को चार से हम कम करते जा रहे हैं, फिर भी आयतन जो है से बढ़ते चला जा रहा है। तो यह जो है से ऐसा पानी में होता है तो वही पानी का संगत प्रसार या बेतरतीब प्रसार या विचित्र प्रसार यानी एनामलोस एक्सपेंशन ऑफ वाटर है। तो देखिए यही है। तो इस पर हम लिख दिए हैं कि चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का आयतन न्यूनतम, यानी देखिए सबसे कम है, और चार के बाद अगर हम ताप को बढ़ा रहे हैं या चार के बाद ताप को घटा रहे हैं, फिर भी जो है से आयतन बढ़ रहा है। तो इस पॉइंट को याद रखिएगा, ये हमेशा पूछा जाता है कि चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का आयतन क्या होता है, न्यूनतम होता है, मिनिमम होता है। और घनत्व जो है से देखिए जस्ट उल्टा है, महत्तम होता है। घनत्व उल्टा इसलिए है कि घनत्व देखिए, घनत्व किसको कहते हैं, घनत्व डी यानी डेंसिटी इक्वल टू क्या होता है, एम बाई भी, यानी मास द्रव्यमान बाई आयतन, द्रव्यमान बाई आयतन। घनत्व किसको कहा जाता है, समझिए एक लाइन, कि किसी पदार्थ के इकाई आयतन का द्रव्यमान घनत्व कहलाता है। किसी पदार्थ के इकाई आयतन का द्रव्यमान जो है से घनत्व कहलाता है, इसलिए डी इक्वल टू हो गया एम बाई भी। तो अगर भी का मान, अगर भी का मान मान लिया कि बड़ा होगा तो डी का मान कम होगा, और भी का मान अगर घटेगा तो डी का मान आपका बढ़ेगा। तो यह भी जो है से इस तरह से हो रहा था, तापक्रम को चार डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ाने या घटाने पर भी और टी के बीच ग्राफ ऐसे आ रहा था, तो इसका मतलब कि डी और टी के ग्राफ जो है से बिल्कुल इसका उल्टा आएगा। तो ये ऐसे देखिए ऐसे आ रहा है, यानी चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का घनत्व जो है सो महत्तम होता है, और चार डिग्री सेंटीग्रेड से तापक्रम को अगर हम बढ़ाएंगे तो देखिए ऊंचाई छोटा होते चला जा रहा है, तो घनत्व तो घटते चला जा रहा है। और चार डिग्री सेंटीग्रेड से तापक्रम को अगर घटाएंगे तो फिर भी घनत्व जो है से छोटा होते चला जा रहा है। तो इस बात को अब याद रखिएगा कि चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का आयतन न्यूनतम होता है और घनत्व महत्तम होता है। दूसरा पॉइंट हमने बना दिया है कि चार डिग्री सी से ताप बढ़ने या घटने पर, देखिए चार डिग्री सेंटीग्रेड से ताप बढ़ रहा है या घट रहा है, बढ़ने या घटने पर आयतन तो बढ़ता है, देखिए बढ़ रहा है, लेकिन बट ऊंचा बट ये क्या है, घनत्व जो है से घटता है। देखिए घनत्व जो है से डाउन कर रहा है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। देखिए जस्ट जो है से इसी पर आधारित एक प्रश्न जो है से हम कर रहे हैं, जिसको ध्यान रखिए। देखिए यहाँ पर प्रश्न कर रहे हैं, चार डिग्री सेंटीग्रेड पर, देखिए यहाँ पर चार डिग्री सेंटीग्रेड पर दो बोतल जो है से पानी से लबालब भरा है, और एक बोतल को क्या किया जाता है कि गर्म करते हैं और दूसरा बोतल को ठंडा किया जाता है। तो पानी का जो लेवल है उसका लेवलिंग क्या होगा।
तो देखिए ऐसे तो कोई यही सोचेगा कि चार डिग्री सेंटीग्रेड पर जब दो ग्लास पानी से भरा हुआ था तो जब हम उसको गर्म कर रहे हैं, एक बोतल को गर्म कर रहे हैं या दूसरा बोतल को ठंडा कर रहे हैं, तो एक बोतल को जब हम गर्म कर रहे हैं तो गर्म करने पर कोई पदार्थ फैलता है, तो क्लियर है कि उस ग्लास का पानी जो है से फैलना शुरू करेगा। तो जब पानी फैलना शुरू करेगा तो इसका मतलब है कि ग्लास से पानी ओवरफ्लो करेगा, यानी गिरने लगेगा। लेकिन यहाँ पर एक बोतल को क्या हम कर रहे हैं, चार डिग्री सेंटीग्रेड से तो एक को, एक के ताप को बढ़ा रहे थे और दूसरा बोतल को हम ठंडा कर रहे हैं। तो ठंडा कर रहे हैं तो ठंडा करने का तो नियम ऐसा चल रहा था, जनरल नियम तो ये है कि ठंडा करने पर कोई पदार्थ सिकुड़ता है। तो यानी पानी का लेवल जो था उस ग्लास में पानी का जो लेवल था वो डाउन होना चाहिए था। लेकिन देखिए दोनों का आंसर हम लिख दिए हैं कि दोनों बोतल से पानी ओवरफ्लो करेगा। इसका आप आंसर समझ गए होंगे। एक बोतल को जो है से गर्म कर रहे हैं, दोनों बोतल चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी से लबालब भरा था, आ एक बोतल को हम गर्म कर रहे हैं दूसरा को ठंडा कर रहे हैं, तो फिर भी जो है से दोनों बोतल से पानी क्या कर रहा है, ओवरफ्लो कर रहा है। तो बिल्कुल यहाँ का कंसेप्ट लीजिए। देखिए चार डिग्री सेंटीग्रेड से ताप को अगर बढ़ा रहे हैं तो आयतन बढ़ रहा है, और चार डिग्री सेंटीग्रेड से ताप को अगर घटा रहे हैं फिर भी आयतन बढ़ रहा है। इसका मतलब कि दोनों स्थिति में जो है बोतल से पानी क्या करेगा, ओवरफ्लो करेगा। तो देखिए ये जो है से बहुत सा कंपटीशन में पूछा हुआ क्वेश्चन है, अच्छा अच्छा दूसरा कंपटीशन में भी अच्छा अच्छा जगह पर इसको हम पूछा हुआ देखे हैं। तो देखिए ये ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन जो है से यहाँ लेते हैं। एक मेटल सीट है, एक मेटल सीट है, धातु का एक सीट है जिसमें एक होल है। तो होल है तो उस धातु को अगर हम गर्म करते हैं तो कहेगा कि होल का आकार यानी साइज या त्रिज्या या व्यास क्या होगा। पहला चॉइस देगा बढ़ेगा, दूसरा चॉइस घटेगा, तीसरा चॉइस स्थिर रहेगा। तो देखिए इसमें तेज लड़का जो है से अधिकांशतः तेज लड़का का गलती होता है। देखिए उसमें क्या वो समझता है, तेज लड़का ऐसे समझ जाएगा कि मान लिया कि यह जो है से क्या है कि एक मेटल सीट है, माने धातु का एक टुकड़ा है, इसमें एक होल है। जब इस धातु को हम गर्म करेंगे यानी हीट देंगे तो गर्म करने पर तो कोई पदार्थ फैलता है। तो वो जो है से ऐसे सोच लेता है कि गर्म करने पर कोई पदार्थ फैलेगा तो ये चारों तरफ फैलेगा। अच्छा यह जो गैप है, होल है, ये भी तो ऐसे फैलना शुरू करेगा। तो ये भी पर अगर फैलना शुरू करेगा तो इसका मतलब है कि इस होल का साइज जो है, छिद्र का साइज क्या होगा, घटेगा, जबकि उसका गलत गलती हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा। छिद्र का साइज जो है से बढ़ेगा। तो ये भी जो है से बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है।
कि एक मेटल सीट है जिसमें एक होल छिद्र है, जब उस मेटल सीट को हम गर्म करते हैं तो उस होल का डायमीटर जो है या रेडियस कहिए, व्यास कहिए, त्रिज्या कहिए, आकार कहिए, साइज कहिए, परिधि भी कह सकते हैं, सरकमफेरेंस कहिए, तो वो क्या होगा, बढ़ेगा या घटेगा? तो बढ़ेगा या घटेगा तो क्या होगा, बढ़ेगा। आप इसको चेक भी कर सकते हैं। कोई धातु अगर, अगर मान लिया कि मेटल का मेटल है आपके पास और उसमें कोई छिद्र है और उसको आग में डाल दीजिए तो देखिएगा कि उसका साइज जो है सो बढ़ जाएगा। तो चलिए दो क्लियर किए। चलिए यहाँ पर आइए कि जाड़े के दिनों में ठंडे प्रदेशों में नाले के पानी जम जाने पर नाले फट जाते हैं, क्यों? मान लिया कि एक बोतल है आ एक बोतल को पानी से लबालब आप भर दीजिए और उसको जो है से फ्रिज में रख दीजिए। उस बोतल को आप फ्रिज में रख दीजिए, तो फ्रिज में रख देने के बाद जो है जब पानी पूरा भरा हुआ था उसका ठेपी लगा दीजिए, उसका कैप जो है से लगा दीजिए। तो जब पानी मान लिया कि पूरा भरा हुआ था बोतल में तो उतना ही जो है से बर्फ़ को होना चाहिए था, तो ऐसा नहीं होगा, बोतल से जो है बर्फ़ जो है से थोड़ा सा बाहर फेंक देगा। आप नहीं होगा तो देख, देख लीजिएगा अगर फ्रिज आपके पास होगा तो, तो ये तो बाहर निकल जाएगा, बर्फवा जो है सब बाहर निकल जाएगा। अगर काफ़ी टाइट किए हुए हैं कि बाहर ना निकल सकता है तो अब आप बोतल को फाड़ देगा वो, तो बोतल को फाड़ देगा तो बस वही चीज़ है कि मान लिया कि कोई नाला है और उससे पानी जो है से बह रहा था, तो पानी जब बह रहा था पूरा पानी जो है से बहता था। अब क्या हो गया कि जाड़ा के कारण जो है से पूरा पानी नाला का जम गया, तो नाला को फाड़ देता है, क्यों? तो देखिए यहाँ पर जो है से आपको समझना है। देखिए पानी का डेंसिटी जो है से क्या होता है, तो एक हज़ार किलोग्राम प्रति घन मीटर। चलिए डेंसिटी का मात्रक यहाँ से निकालने के लिए सीखते हैं। D equal to M by V, तो एम का मतलब मास है, तो मास का मतलब क्या आ गया, तो मास का मतलब आपका किलोग्राम आ गया, केजी। आई आयतन, आयतन का मतलब घन मीटर, और ऊपर लेकर के जाइएगा तो क्या आ जाएगा, तो केजी प्रति घन मीटर। अगर सीजीएस में इसको कहिएगा तो ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर, ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर इसको कह सकते हैं। और नहीं तो केमिस्ट्री उमेस्ट्री पढ़िएगा तो आपको ऐसे देगा, देगा कि ग्राम प्रति सीसी, या आपको दे देगा, ये सब एक चीज़ है प्रति सीसी, या ऐसे लिख देगा ग्राम प्रति एमएल, ऐसे दे देगा। तो ये तीनों जो है से एक चीज़ है।
ये आपका सीजीएस मात्रक है, ये एसआई मात्रक है। तो देखिए पानी का डेंसिटी जो है सीसी और एमएल जो यहाँ है, सीसी और एमएल एक है। सीसी या एमएल में अंतर नहीं समझिएगा, सीसी का मतलब हो गया क्यूबिक सेंटीमीटर, तो देखिए घन सेंटीमीटर है ना, I am L, तो सीसी और एमएल जो है से दोनों सेम होता है। सीसी और एमएल मैथ में पढ़िएगा कि सीसी और एमएल माने घन सेंटीमीटर और मिलीलीटर दोनों क्या है, सेम चीज़ है। मान लिया आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर साहब आपको कह रहे हैं कि सुबह शाम जो है से पाँच एम एल दवा लेना है, तो आप जो है से एक ठेपी, एक ठेपी जो है से दवा ले लेते हैं। वही मान लिया कि किसी डॉक्टर के पास गए और कोई डॉक्टर साहब कह दिए कि सुबह शाम जो है से पाँच सीसी दवा लेना है, तो ऐसा नहीं कि पाँच बोतल दवा पी जाइएगा। वह जो है से क्या हो गया, वो दोनों से में कह रहे हैं, एक सीसी में बोल दिया, एक एमएल में बोल दिया, तो सीसी एमएल सेम चीज़ है। देखिए यहाँ पानी का डेंसिटी जो है से एक हज़ार के जी प्रति घन मीटर है और यहाँ पर जो है से ही क्या है कि सौ के जी प्रति घन मीटर है। तो मान लिया कि ये क्वेश्चन तो ये था कि जाड़े के दिनों में ठंडे प्रदेशों में नाले के पानी जम जाने पर नाले क्यों फट जाते हैं। तो पहले तो पानी था, अब हो गया बर्फ। तो जब पानी से बर्फ बना, देखिए पानी से जब बर्फ बन रहा है तो इसका मतलब क्या है, पानी से बर्फ बन गया, तो डेंसिटी डी तो घट रहा है। देखिए डी घट रहा है, एक हज़ार से नौ सौ हो गया, पानी से बर्फ बन गया तो डेंसिटी घट रहा है। तो जब डी घट, देखिए एम बाई भी है, D equal to M by V है, तो जब तो डी जो है अगर ये बढ़ेगा तो ये घटेगा, या कहिए कि ये घट रहा है तो ये बढ़ रहा है, ये बढ़ रहा है तो ये घट रहा है, चूँकि व्युत्क्रमानुपाती है। तो अगर डेंसिटी आपका घट रहा है तो इसका मतलब कि वॉल्यूम क्या होगा, बढ़ेगा। तो वॉल्यूम बढ़ेगा तो इसके बाद जो है से क्या है कि वॉल्यूम बढ़, डेंसिटी तो घट रहा है, पानी जो था वह बर्फ में बदल गया तो डेंसिटी घट गया, एक हज़ार से नौ सौ हो गया, इसका मतलब कि वॉल्यूम क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो जब वॉल्यूम बढ़ जाएगा तो क्लियर है कि उस बोतल को फाड़ देगा या नाला को जो है से फाड़ देगा। तो बस यही कारण है, आप कंसेप्ट बनाए हुए रहिएगा। इसको पूछा जाता है जो बहुत सा लंबा लंबा चॉइस करेगा, लेकिन आपका कंसेप्ट ठीक रहेगा, आप जो है सो उस आंसर तक चले जाइएगा। चलिए अब आइए, जाड़े के दिनों में जो है तालाब का पानी जम जाने पर भी मछलियाँ या जलीय जीव जंतु जो, जो है से जिंदा रहता है। मान लिया तालाब है तो तालाब का पानी है और तालाब का पानी जम करके बर्फ बन गया, और उस बर्फ को अगर आप ऐसे पत्थर से मार रहे हैं, चाहे मान लिया कि कोई स्टिक से लाठी से ऐसे ऐसे कर रहे हैं तो ठक ठक बज भी रहा है, और लेकिन अंदर में मछली जो है से जिंदा रह जा रहा है, तो ये तो सोचने की बात है। तो देखिए चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का आयतन जो है से क्या होता है, न्यूनतम होता है, यहाँ पर बताए थे। तो देखिए बॉटम का पानी जो है, तालाब का जो बॉटम हुआ, माने जो नीचे से पानी हुआ, बॉटम में पेंदी में जो पानी हुआ, तो बॉटम के पानी का ताप चार डिग्री सेंटीग्रेड बना रहता है।
जो पानी जो है से धरती के संपर्क में है, तो धरती के जो संपर्क में है, बॉटम में है, तो उसका ताप चार डिग्री सेंटीग्रेड बना रहता है। तो जब चार डिग्री सेंटीग्रेड उसका तापक्रम बना रह रहा है तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर तो पानी बर्फ में बदलता है, और यह जो है से चार डिग्री सेंटी हाँ तो देखिए हम कह रहे थे कि जो तालाब है, तो तालाब का जो बॉटम है, पेंदी है, यानी जो पानी जो है से धरती के संपर्क में है, पृथ्वी के संपर्क में है, उसका ताप चार डिग्री सेंटीग्रेड बना रहता है। तो मान लिया ऊपर में बर्फ बन गया, पानी जो है से जम करके बर्फ में बदल गया, तो नीचे चार डिग्री जब सेंटीग्रेड तापक्रम बना रह रहा है तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी बर्फ में बदलता, तो जब चार बना रह रहा है तो इसका मतलब कि वह पानी जो है बर्फ में नहीं बदल पाएगा, बर्फ में परिणत नहीं हो पाएगा। तो जब नहीं बर्फ में परिणत हो पाएगा तो यानी कि पानी के रूप में रहेगा। तो यह क्लियर है कि जलीय जीव जंतु या मछलियाँ तो जिंदा रहेगी। तो देखिए हम लिख दिए हैं कि बॉटम के बॉटम के पानी का ताप चार डिग्री सेंटीग्रेड बना रहता है, अतः वह अतः वह जो है से बर्फ के रूप में परिणत नहीं हो पाता है। तो जब बर्फ के रूप में परिणत नहीं हो गया तो क्लियर है कि मछलियाँ जो है से जिंदा रहेगी या जलीय जीव जंतु जो है से जिंदा रहेंगे। तो इस तरह से जो है से अब आइए, इतना का कॉन्सेप्ट आप बनाइए, बढ़िया से हम सब समझा दिए हैं, मेहनत करके पूरा समझा रहे हैं, मेहनत करके वीडियो बना रहे हैं, इसलिए शुरू से अंत तक वीडियो देखिएगा, बीच में दो मिनट देख करके भाग नहीं जाइएगा, न तो कुछ न समझिएगा, फिर ज्यों का त्यों बना हुआ रहिएगा। देखिए अब विशिष्ट ऊष्मा, विशिष्ट ऊष्मा का मतलब हो गया आपको स्पेसिफिक हीट, इसको कहा जाता है अंग्रेजी में स्पेसिफिक हीट। अंग्रेजी मीडियम वाले लड़के भी जो है सब बढ़िया समझिएगा, हम अंग्रेजी बोल देते हैं उतना। स्पेसिफिक हीट है यानी विशिष्ट ऊष्मा है, इसीलिए इसको जो है से एस से हम लिख रहे हैं। तो विशिष्ट ऊष्मा किसको कहते हैं, सबसे पहले समझने की जरूरत है कि विशिष्ट ऊष्मा है क्या। तो देखिए हम लिख दिए हैं कि इकाई द्रव्यमान के वस्तु का ताप एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा को उस वस्तु की विशिष्ट ऊष्मा कहा जाता है। इकाई द्रव्यमान के वस्तु का ताप एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा को उस वस्तु की विशिष्ट ऊष्मा कहा जाता है। जैसे मान लिया कि देखिए कुछ उदाहरण ऐसे ले रहे हैं कि मान लिया कि 20 केजी का वस्तु था, तो 20 केजी का वस्तु था तो इसका ताप जो है, इसका ताप क्या है कि 10 डिग्री सेंटीग्रेड से 11 डिग्री सेंटीग्रेड तक जब हम करना चाह रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, 20 केजी का कोई वस्तु, हाँ देखिए विशिष्ट ऊष्मा के बारे में समझा रहे थे, स्पेसिफिक हीट। तो देखिए इसमें इसका डिफिनीशन हम दिए हैं, तो उसको आप समझिए, रटने के फेर में नहीं रहिए कि रट जाइएगा अब विशिष्ट ऊष्मा आपको क्लियर हो गया, वैसे समझ उमझ में नहीं आएगा, आपका साइंस है। तो देखिए इकाई द्रव्यमान के वस्तु का ताप एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा को उस वस्तु की विशिष्ट ऊष्मा कहा जाता है। मान लिया कि यह एक वस्तु है, आ यह वस्तु मान लीजिए, मान लेते हैं कि 20 केजी का है, तो अगर ये 20 केजी का वस्तु है आ इसका Temperature हम थर्मामीटर से नोट कर लिए, तो यह 10 डिग्री सेंटीग्रेड पर इसको हम देखे कि है, तो ठीक है 10 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही है। तो इसके ताप को बढ़ा करके हमको 11 डिग्री सेंटीग्रेड करना है, इसलिए कि इकाई डिग्री सेंटीग्रेड से ताप को बढ़ाना है, तो इसके ताप को बढ़ा करके कितना करना है, 11 डिग्री सेंटीग्रेड करना है, इतना हमको करना है। तो देखिए 20 केजी का वस्तु था, इसका ताप 10 डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ा करके 11 डिग्री सेंटीग्रेड करना है, तो इसको तो हीट देना पड़ेगा, जब हीट नहीं देंगे तो Temperature कैसे बढ़ेगा। तो मान लिया कि इसको जो है ऐसा करने के लिए, इस वस्तु को ऐसा करने के लिए 10 डिग्री सेंटीग्रेड ताप से 11 डिग्री सेंटीग्रेड ताप करने के लिए जो है से इसको 200 जूल ऊष्मा देना पड़ता है, 200 कैलोरी ऊष्मा देना पड़ता है, 200 जूल ऊष्मा देना पड़ता है, मान लिया एसआई में है तो चलिए, तो इतना ऊष्मा देना पड़ता है। तो परिभाषा में है कि इकाई द्रव्यमान, तो एक आई है, तो एक का क्या रहेगा, इकाई द्रव्यमान का रहेगा तो 200 अब बटे बीस, तो क्या आ जाएगा, 10 आ जाएगा। यानी 10 जूल अगर ऊष्मा हम दे दें इस बॉडी को तो उसका ताप 10 डिग्री सेंटीग्रेड से 11 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ जाएगा। तो इस वस्तु का विशिष्ट ऊष्मा क्या हो गया, 10 हो गया। तो बस यही आपका जो है से डिफिनीशन है विशिष्ट ऊष्मा के स्पेसिफिक, स्पेसिफिक हीट, इसलिए एस से इसको लिखें। तो आप समझिएगा कि इकाई द्रव्यमान के वस्तु का ताप 1 डिग्री सेंटीग्रेड या एक केल्विन, केल्विनो होता है, मान, मान लिया कि एसआई में काम करिएगा तो पूरा एसआई में करिएगा, सीजीएस में कीजिएगा तो सीजीएस में कीजिएगा। तो इकाई द्रव्यमान के वस्तु का ताप 1 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को उस वस्तु की विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। तो इस तरह से विशिष्ट ऊष्मा जो है सो समझना है। हीट रिक्वायर्ड, अंग्रेजी मीडियम वाले समझिए, heat required to raise the temperature of unit mass of body through 1 degree centigrade is called a specific heat of that body, यानी उस बॉडी का स्पेसिफिक हीट कहलाता है। हीट रिक्वायर्ड माने आवश्यक ऊष्मा, टू रेज, रेज माने बढ़ाने के लिए, to raise the temperature of unit mass of body through 1 degree centigrade is called a specific heat of that body, तो उस बॉडी का विशिष्ट ऊष्मा कहलाता है। तो देखिए विशिष्ट ऊष्मा जो है से क्या है, तो इसका जो है से देखिए एक फार्मूला जो है डेराइव हो जाता है, अगर आप सोचिएगा तो एक फार्मूला डेराइव हो जाएगा। देखिए जैसे मान लिया कि यम द्रव्यमान के वस्तु है, समझाने के लिए हम आपको यहाँ बता रहे हैं। मान लिया कि यम द्रव्यमान का वस्तु है, जैसे 20 केजी का हमने वस्तु लिया था, तो इस यम द्रव्यमान के वस्तु का ताप हम थर्मामीटर से ऐसे नोट कर रहे हैं तो थीटा वन डिग्री सेंटीग्रेड है, तो थीटा वन डिग्री सेंटीग्रेड है तो इसको मान लिया कि थीटा टू डिग्री सेंटीग्रेड तक लाने के लिए इसको हीट जो सप्लाई करना पड़ा वो एच सप्लाई करना पड़ा। तो चूंकि एम द्रव्यमान के वस्तु का ताप थीटा टू, थीटा वन से थीटा टू तक लाने के लिए तो तापांतर कितना आ जाएगा, theta two minus theta one, माने इतना तापांतर करने के लिए एच हीट सप्लाई करना पड़ा। इसलिए इकाई द्रव्यमान के वस्तु का ताप जो है से एक डिग्री सी बढ़ाने के लिए कितना हीट सप्लाई करना पड़ेगा, तो एच बटे कितना एम आई क्या है, theta two minus theta one. चलिए यूनिटरी मेथड से इसको बना दिया, एक ही के नियम से बनाए तो इतना आ गया। तो यही जो है से इस वस्तु का विशिष्ट ऊष्मा कहलाएगा। तो चूंकि विशिष्ट ऊष्मा को स्पेसिफिक हीट कहा जाता है इसलिए इसको कौन चीज से सूचित करेंगे, एस से सूचित करेंगे। तो चलिए इतना आ गया, आप तिरछा तिरछे इसको गुना कीजिए तो एच बराबर क्या आ जाएगा, एम एस, एस हो गया, और theta two minus theta one. तो देखिए यह है आपका फार्मूला बन गया। अब theta two minus theta one का मतलब हो गया Temperature डिफरेंस यानी तापांतर। तो theta two minus theta one को हम शॉर्ट में थीटा कह रहे हैं। तो देखिए हम लिख दिए हैं एच बराबर एम एस थीटा, जहां थीटा को आपको समझना है तापांतर है। थीटा का मतलब है कि आपका क्या है ये, तो theta two minus theta one है। उस शॉर्ट याद करने के लिए हम थीटा भले लिख दिए हैं यहाँ पर, लेकिन आ गया एच बराबर M S theta two minus theta one. तो इस तरह से जो है सही फार्मूला डेराइव हो गया। तो फार्मूला हम डेराइव नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपको जो है से समझा दिए। चलिए तो एस से इसको सूचित करते हैं तो एस बराबर क्या आ जाएगा, H by M theta, H by M theta आ जाएगा। चलिए इसका मात्रक बना देते हैं जरा। तो इसका तो मात्रक जूल हो जाएगा, हीट का मात्रक हम जूल बता चुके हैं। एम का मात्रक क्या आ जाएगा, केजी, किलोग्राम, और केजी के ऊपर लेके जाइएगा तो प्रति केजी, प्रति केजी आ जाएगा। आई थीटा है तो थीटा का मतलब है कि Temperature डिफरेंस है आपका, तापांतर है। तो इसका अगर एसआई मात्रक लीजिएगा तो केल्विन लेना पड़ेगा, केल्विन के लेकर के ऊपर जाइएगा तो क्या आ जाएगा, प्रति केल्विन, प्रति केल्विन। तो यह है आपका एसआई मात्रक हो गया। तो चलिए विशिष्ट ऊष्मा का एसआई मात्रक क्या हो गया, जूल प्रति केजी प्रति केल्विन, इस तरह से हो गया। अगर इसका मान लिया कि सीजीएस मात्रक कोई कहेगा तो जूल के जगह पर बोल दीजिएगा कैलोरी। तो देखिए कैलोरी के सी ए एल लिख रहे हैं, कैल।
अब प्रति केजी था तो इसको कहिए प्रति ग्राम, आ इसको क्या कहिएगा, प्रति डिग्री सी। तो यह जो है से आपका कैसा मात्रक हो गया, तो यह आपका मात्रक सीजीएस हो गया। तो वह एसआई मात्रक हो गया, यह आपका सीजीएस मात्रक हो गया। तो एसआई मात्रक सीजीएस मात्रक है। देखिए वास्तव में जो है से विशिष्ट ऊष्मा को जो परिभाषा स्टार्टिंग में दिया गया था, तो वह जो है से परिभाषा इस तरह से चला था कि एक केजी पानी लिया गया था, तो एक केजी पानी का ताप जो है से 14.4 डिग्री सेंटीग्रेड से 14.4 डिग्री सेंटीग्रेड से 15.4 डिग्री सेंटीग्रेड तक लाने के लिए जो ऊष्मा खर्च हुआ था वह 4200 जूल ऊष्मा खर्च हुआ था। इसलिए पानी के विशिष्ट ऊष्मा जो है से 4200 होता है। पानी का विशिष्ट ऊष्मा आपको 4200 होता है। तो देखिए एस जो है पानी, देखिए लिख दिए हैं पानी, तो पानी का एस क्या होता है, तो बयालीस सौ। बयालीस सौ कौन सी में होता है, एसआई में होता है। नहीं होगा तो ऐसे लिख दे रहे हैं जूल प्रति केजी। आई प्रति केल्विन था, लेकिन एक्सपेरिमेंट किया गया था प्रति डिग्री सेंटीग्रेड पर, इसलिए प्रति डिग्री से लिख दिया है। अब कहिएगा कि दो गो एसआई लिखे सर, एक लिख दिए सीजीएस, तो ऐसा ही एक्सपेरिमेंट हुआ था, इसलिए यही याद रखिएगा कि एक डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम को बढ़ाया गया था तब बयालीस सौ जूल ऊष्मा लगा था। अगर इसको मान लिया कि कोई सीजीएस में बोलेगा, टोटल, टोटल सीजीएस में, तो ये हो जाएगा पानी का विशिष्ट ऊष्मा हो जाएगा कि वन कैलोरी प्रति ग्राम प्रति डिग्री सी, ऐसे। तो सीजीएस में हो गया एक और एसआई में हो गया इतना। अब आइए एक और चीज़ का याद रखिएगा, बर्फ़ का जरा जो है से हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि बर्फ़ का एस याद रखिएगा, क्योंकि जब भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो पानी या बर्फ़ का मामला ही रहता है और तीसरा कोई चीज़ नहीं लाता है। अगर तीसरा कोई चीज़ लाएगा तो उसका विशिष्ट ऊष्मा वो दे देता है ब्रैकेट में, लेकिन इन दोनों का नहीं भी देगा। तो बर्फ़ का देखिए क्या होता है, जीरो पॉइंट फाइव कैलोरी प्रति ग्राम प्रति डिग्री सी। तो यह हो गया आपका सीजीएस में। और एसआई में अगर जानना चाहिएगा तो जीरो पॉइंट फाइव गुने बयालीस सौ से गुना कर दीजिएगा, गुने बयालीस सौ। यह आपका हो जाएगा जूल प्रति केजी प्रति डिग्री सी, ऐसे हो जाता है। तो इसको जो है से ध्यान रखिएगा, ये दोनों को जरूर याद रखना है। चलिए अब आइए ऊष्माधारिता, आइए थर्मल कैपेसिटी। तो थर्मल कैपेसिटी और विशिष्ट ऊष्मा में जो है थोड़ा सा का अंतर है। देखिए उसके परिभाषा में हम क्या लिखवाए हैं, उसको डिफाइन कर रहे हैं कि इकाई द्रव्यमान के वस्तु का ताप एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा। हाँ तो देखिए विशिष्ट ऊष्मा और यहाँ पर अब आ जाइए ऊष्माधारिता, इसका अंग्रेजी क्या लिखे हैं, थर्मल कैपेसिटी। तो ऊष्माधारिता विशिष्ट ऊष्मा में थोड़ा बहुत अंतर है। देखिए विशिष्ट ऊष्मा के परिभाषा में हम लिखे हैं कि इकाई द्रव्यमान के वस्तु का ताप एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा को उस वस्तु की विशिष्ट ऊष्मा कहा जाता है। हाँ, इसमें सिर्फ इकाई को हटाएंगे, किसी वस्तु, यहाँ पर हम लिख रहे हैं कि किसी वस्तु का ताप, किसी वस्तु का ताप एक डिग्री सी बढ़ाने हेतु, बढ़ाने हेतु माने बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा, आवश्यक ऊष्मा को कहा जाता है ऊष्माधारिता। तो देखिए इकाई द्रव्यमान के वस्तु का ताप एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को तो विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। अब विशिष्ट ऊष्मा को हम किससे लिखते हैं, एस से। तो इसका मतलब है कि इकाई द्रव्यमान, इकाई द्रव्यमान के वस्तु का ताप एक डिग्री सी बढ़ाने के लिए एस ऊष्मा लगता है, एस ऊष्मा लगेगा। देखिए विशिष्ट ऊष्मा के परिभाषा में देखिए इकाई द्रव्यमान के वस्तु का ताप एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा को विशिष्ट ऊष्मा कहा जाता है। तो इसका मतलब है कि इकाई द्रव्यमान के वस्तु का ताप एक डिग्री सी बढ़ाने के लिए एस ऊष्मा लगेगा। तो मान लिया कि इस बॉडी का द्रव्यमान जो है से एम है, तो एम द्रव्यमान के वस्तु, एम द्रव्यमान के वस्तु का ताप एक डिग्री सी बढ़ाने के लिए कितना लगेगा, एम एस, एम एस ऊष्मा लगेगा। तो बस यही जो है से ऊष्माधारिता आपका है। तो क्या आ गया, सी बराबर एम एस, सी बराबर एम एस हो गया। चलिए इसका मात्रक जो है से थोड़ा सा बता देते हैं। तो सी बराबर एम एस है, तो देखिए एच बराबर हम यहाँ पर बताए हैं, एच बराबर एम एस थीटा, एच बराबर एम एस थीटा। तो एम एस बराबर क्या आ जाएगा, H by theta. M S बराबर एच बाई क्या लिखेंगे, थीटा। क्यों, क्योंकि सी एच बराबर एम एस थीटा है, एच बराबर आपका क्या है, एच बराबर है एम एस थीटा।
तो एच बराबर जब एम एस थीटा है तो एम एस बराबर क्या आ जाएगा, एम एस बराबर एच बाई थीटा। तो एच बाई थीटा लिख दिया। अब इसके आधार पर चलिए इसका मात्रक बना लेते हैं। एच यानी हीट, तो हीट का मात्रक क्या दीजिएगा, तो जूल दीजिएगा। और इसका मात्रक अगर एसआई में दीजिएगा तो केल्विन है, केल्विन के लेके ऊपर जाइएगा तो प्रति केल्विन। तो यह आपका आ गया एसआई मात्रक ऊष्माधारिता का। इसका अगर मान लिया कि सीजीएस मात्रक बता, बताना है तो चलिए आइए कैलोरी प्रति डिग्री सी, यह क्या आ गया, सीजीएस मात्रक आ गया किसका, ऊष्माधारिता का। हीट का दे दिए कैलोरी और थीटा का दे दिए डिग्री सेंटीग्रेड, और डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर ले गए तो हो गया क्या, कैलोरी प्रति डिग्री सी। यह ऊष्माधारिता का मात्रक है। तो विशिष्ट ऊष्मा और ऊष्माधारिता में जो है सो थोड़ा सा का अंतर है, जिसको आप याद रखिएगा कि इकाई द्रव्यमान, जैसे मान लिया ये वस्तु है तो कितना इसका द्रव्यमान है कोई ठीक नहीं है, तो इसका ताप एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा को ऊष्माधारिता कहेंगे, और इसके इकाई द्रव्यमान के ताप को एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा को क्या कहेंगे, विशिष्ट ऊष्मा कहेंगे। बस थोड़ा सा का अंतर है, उसका भी दे दिए इसका भी बताए। अब आइए गुप्त ऊष्मा। गुप्त ऊष्मा को कहा जाता है लेटेंट हीट। तो लेटेंट हीट गुप्त ऊष्मा कहने से ही आपको ऐसा लग रहा होगा कि कोई न कोई चीज़ इसमें गुप्त रह रहा होगा, कोई न कोई चीज़ इसमें जो है से गुप्त रह रहा होगा, इसी कारण जो है से इसको गुप्त ऊष्मा कहा गया। जैसे मान लिया कि उदाहरण के लिए हम क्या लेते हैं कि पानी लीजिए, एक बर्तन में पानी लीजिए और उस बर्तन में पानी लीजिए और उसमें थर्मामीटर का घुंडी जो है से डुबा दीजिए। जैसे मान लिया कि यह जो है से इस बर्तन में पानी लीजिए आ इसमें जो है से थर्मामीटर जो है से इसमें क्या कर दिए, कि थर्मामीटर जो है से डुबा दिए इसमें। और इस पानी को क्या कर रहे हैं कि इस पानी को जो है थर्मामीटर का घुंडी इसमें सिर्फ डुबा हुआ है और इसको जो है से हम हीट दे रहे हैं। इसको क्या कर रहे हैं कि हीट हम दे रहे हैं, इसको हीट दे रहे हैं। तो अगर इसको हीट दे रहे हैं तो हम जानते हैं कि पानी जो है से 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर क्या होता है, उबलता है। तो जैसे ही थर्मामीटर का पारा 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर आएगा, यह पानी उबलना शुरू कर देगा। तो पानी जब उबलना शुरू कर देगा तो इसके बाद भी हम हीट देना जो है से जारी रखे हुए हैं। देखिए ऐसे हीट दे रहे हैं, यह आपका लैंप है, इस लैंप से हीट दे रहे हैं। तो जब ये थर्मामीटर का घुंडी ऐसे डुबाए हुए हैं, सिर्फ घुंडी डुबा हुआ है, तो जब 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर जो है से पारा पहुँच रहा है थर्मामीटर में, तो यह पानी जो है से उबलना शुरू कर दे रहा है। तो उबलना शुरू कर दे रहा है, चूँकि 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी उबलता है। इसके बाद भी हम जो है से हीट का देना जारी रख रहे हैं। तो जब हीट का देना जारी रख रहे हैं तो थर्मामीटर का पारा जो है सो सौ सौ डिग्री सेंटीग्रेड जो है सौ डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर आना चाहिए, लेकिन 100 डिग्री सेंटीग्रेड से थर्मामीटर का पारा ऊपर नहीं आएगा। अब आपको लग रहा है कि मैंने हीट को स, हम हीट को सप्लाई कर रहे हैं, मैं हीट को सप्लाई कर रहा हूँ, फिर भी Temperature शो नहीं कर रहा है, कहीं थर्मामीटर बिगड़ तो नहीं गया? नहीं, ऐसा बिगड़ा नहीं है, थर्मामीटर आपका सही है, थर्मामीटर आपका सही है, लगातार आप हीट सप्लाई कर रहे हैं, Temperature वह थर्मामीटर 100 पर जा कर के थर्मामीटर का पारा रुक गया और स्टॉप कर गया, तो आखिर हीट जा रहा है कहाँ? जैसे मान लिया कि आप जो है, आप जो है से किसी लड़का को जो है से पैसा कुछ दी, पैसा दिए बाजार से सामान लाने के लिए। अब बाजार से सामान लाने के लिए दिए और उसके बाद जो है से वह जो है से क्या कर रहा है कि एक दिन जो है से दस रुपया दिए तो कुछ सामान लाया, फिर दूसरा दिन आपने जो है से बढ़ा करके दे दिया, पंद्रह रुपया दे दिया है, लेकिन उतना ही सामान लाया जो पहला दिन लाया था उतना ही सामान लाया, तो इसका मतलब पाँच रुपया गया कहाँ? इसका मतलब है कि वो कहीं ना कहीं जो है से उसका घोटाला हो रहा है, वो पाँच रुपया का घोटाला कोई ना कोई जो है से कर रहा है, तो बस वही आपका गुप्त उष्मा है, वही आपका गुप्त है जो आपको दिखाई नहीं दे रहा है। या तो पाँच रुपया वो खा जा रहा है, नाश्ता कर जा रहा है, सिंघाड़ा खा गया, और इसके बाद जो है तो वही आपका गुप्त उष्मा है। तो देखिए उसको हम उस तरह से समझा रहे हैं, इसको आप देखिए, अब फिजिक्स के भाषा में समझिए इसको, कि मान लिया कि आपको भी अब लग रहा होगा, अगर ऐसा नहीं सुने होंगे तो पहली बार सुन रहे होंगे तो लग रहा होगा कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर जब पारा पहुंचा तो पानी उबालना शुरू किया और फिर उसके बाद जो है से हीट को दे रहे थे तो थर्मामीटर का पारा ऊपर बढ़ क्यों नहीं रहा है। तो देखिए थर्मामीटर जो है, थर्मामीटर जो है से जान रहे हैं कि इसका ताप दिखा रहा है, थर्मामीटर जो है से पानी का Temperature आपको दिखा रहा है। तो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर तो पानी उबलता है, तो पानी जब उबलता है तो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंच गया तो 100 तो वह दिखा रहा है, पानी उबल रहा है। अब आप क्या कीजिए कि ऐसे कीजिए, मान लिया कि यह थर्मामीटर का घुंडी है, ये काला वाला जो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है यह थर्मामीटर का घुंडी है, इतना इसे डुबैले थे तो डुबाए हुए हैं तो ठीक है 100 डिग्री सेंटीग्रेड दिखा रहा है। आप फिर भी आ, हीट आप दे रहे हैं, अब Temperature नहीं दिखा रहा है, तो एक काम कीजिए कि थर्मामीटर के घुंडी को थोड़ा सा ऊपर ले जाइए, थोड़ा सा ऊपर खींच दीजिए, ऐसे कर दीजिए।
तो मैं कहने का मतलब है कि पानी से उसके टच को छोड़ा दीजिए। तो जब पानी से उसके टच को छोड़ा दीजिएगा तो थर्मामीटर का पारा जो है सो सौ से ऊपर तुरंत जो है सो धड़ाक से जो है सो ऊपर चला जाएगा, भाग जाएगा। क्यों? क्योंकि वह जानते हैं कि इसका ताप दिखाने लगा, वह जो है से आपका भय पर यानी वाष्प का ताप दिखाने लगा। तो इसलिए जो है जब तक पानी में आप डुबाए हुए रहिएगा तो उतना ही रहेगा। तो वही जो है पानी में डुबाए थे तो ऐसा था, तो वही आपको गुप्त उष्मा है। तो क्या है कि यहाँ पर पानी था, अब पानी बन रहा है कोची में, भैपर में बन रहा है, माने वाष्प। पानी जो है, पानी का मतलब कि द्रव था, और द्रव जो है से आपको बदल रहा है वाष्प में। तो जब वाष्प में बदल रहा है तो यहाँ पर तो अवस्था परिवर्तन कर रहा है, माने एक स्टेट से दूसरा स्टेट में जा रहा है, लिक्विड स्टेट से जो है से वह गैसियस स्टेट में जा रहा है। तो जब लिक्विड स्टेट से वह गैसियस स्टेट में जा रहा है यानी अवस्था परिवर्तन कर रहा है, तो जब अवस्था परिवर्तन कर रहा है तो क्या इस अवस्था परिवर्तन में उष्मा खर्च नहीं होगा? तो बस उसी में उष्मा खर्च हो रहा है, जिसके चलते थर्मामीटर आपको नहीं दिखा रहा है। अगर थर्मामीटर का घुंडी जैसे ही ऊपर आप कर दीजिएगा तो यह जो है से Temperature को दिखाने लगेगा और वह Temperature उसके वेपर का Temperature होगा, यानी वाष्प का Temperature होगा। तो वही आपका गुप्त रूप से वह दिखा नहीं रहा था, यानी गुप्त रूप में कहीं ना कहीं खर्च हो रहा था, तो वही आपका गुप्त उष्मा है। तो देखिए इसको डिफाइन करने के लिए तो ऐसे किया जाता है कि इकाई द्रव्यमान के वस्तु को अवस्था परिवर्तन करने में खर्च उष्मा, माने इकाई द्रव्यमान का कोई वस्तु है, मान लिया कि यह वस्तु है तो इसका इकाई द्रव्यमान जो है, तो इकाई द्रव्यमान के वस्तु को अवस्था परिवर्तन करना है। माने कहने का मतलब है कि सॉलिड है, ये ठोस है, तो ठोस से कोई दूसरा अवस्था में ले आइए, मान लिया द्रव के रूप में ले आइए, इसको पिघलाइए। तो इकाई द्रव्यमान के वस्तु को ठोस से अगर द्रव में आप ला रहे हैं, माने उसको पिघला रहे हैं, तो उसमें जो है से जितनी उष्मा खर्च होती है उसी को उस वस्तु का क्या कहा जाता है, गुप्त उष्मा कहा जाता है। तो मान लिया कि यह वस्तु एम द्रव्यमान का है, तो एम द्रव्यमान का है, आ इसके बाद जो है से यह क्या है, यह सॉलिड है, ठोस है। आ इसको पिघलाने के लिए माने द्रव में बदलने के लिए मान लिया कि इसको एच उष्मा सप्लाई करना पड़ रहा है, इसको एच उष्मा सप्लाई कर रहे हैं, तो यह जो है से पिघल करके आ ठोस से द्रव में बदल जा रहा है। तो चूंकि एम द्रव्यमान के वस्तु को जो है से जब एच उष्मा हम सप्लाई करते हैं तो यह जो है से अपने स्टेट को चेंज कर देता है, यानी अवस्था को परिवर्तन कर देता है। तो इकाई द्रव्यमान का अगर वस्तु रहेगा तब कितना उष्मा सप्लाई करना पड़ेगा, एच बाई क्या, एम। तो this is called L, यही आपका जो है से एल है। अगर तिरछा तिरछी गुना कीजिएगा तो एच बराबर एम एल आ जाएगा। तो यही एल, एल का मतलब लैटेंट Heat. अब इसका अगर मात्रक निकालना चाहिएगा तो एच बराबर क्या आ गया, एल बराबर क्या आ गया आपका, एच बाई एम आ गया। तो एच बाई एम आ गया तो मात्रक में क्या दीजिएगा बताइए, इसका जूल है, इसका क्या दीजिएगा, केजी दीजिएगा, तो जूल प्रति केजी।
जूल प्रति क्या आ गया, केजी आ गया। और सीजीएस में दीजिएगा तो क्या दीजिएगा कि कैलोरी प्रति ग्राम दीजिएगा। तो इस तरह से इसका ये गुप्त ऊष्मा का जो है सब मात्रक बन जाएगा। तो गुप्त ऊष्मा को आप समझिएगा, आप समझ रहे होंगे कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर एक क्वेश्चन जो है से बार बार पूछा जाता है कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी है और इसके बाद 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर जो है से वाष्प है। तो जब दोनों 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर है तो किससे कौन जो है से अधिक जलन पैदा करेगा? तो कौन अधिक जलन पैदा करेगा? तो वह जो है से आपका वाष्प जो है से अधिक जलन पैदा करेगा, क्योंकि उसमें गुप्त ऊष्मा है। रोटी से अधिक जलन महसूस होता है, क्यों? क्योंकि वह भी जो है से गुप्त ऊष्मा का क्वेश्चन है। तो गुप्त ऊष्मा जो है, तो गुप्त ऊष्मा आपको दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन उसमें है वो गुप्त रूप में, इसलिए जो है से ऐसा होता है। तो आज जो है से इतना ही क्लास ले रहे हैं, और इसके बाद जो है से आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। बहुत सा बात मैंने समझाया, अगर इसको आपसे आपसे मिस कर जाता है तो आप क्या समझिएगा, आप कुछ नहीं समझिएगा। इसलिए शुरू से अंत तक वीडियो देखिए और इसके बाद जो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में फैलाइए। और अगर आप डिप्लोमा जो है में सिलेक्शन आपका करवाना चाह रहे हैं तो करवाना चाह रहे हैं तो आपको जो है से शुरू से अंत तक वीडियो को देखना पड़ेगा। और लड़के मेरे पास के लड़के काफ़ी रिजल्ट देते हैं। आप जान रहे हैं कि मैं उन्हीं सर, उसी सर का वीडियो देख रहा हूं जो इतना मात्रा में जो है से रिजल्ट देते हैं। तो आप क्यों नहीं शुरू से अंत तक बना रहे, ताकि इस कोरोना काल में जो है से आपको एक अतिरिक्त फायदा हो जाए। इस बार थोड़ा कम नंबर पर होगा तो और जल्दी चुना जाइएगा, आपका भविष्य बन जाएगा, निखर जाएगा, आपका जो समाज में जो है से इज्जत प्रतिष्ठा बढ़ जाएगा, परिवार के माता पिता के सब के बढ़ा दीजिएगा। इसलिए शुरू से अंत तक जो है से वीडियो को अवश्य देखें। इसी के साथ मैं अपने वाणी को विश्राम देता हूँ। धन्यवाद।